राहूल गांदी के नेतरतव में कन्या कुमारी से चल रही भारत जोड़ो यात्रा कश्मीर तक जानी है। इसको लेकर कॉंग्रेस के वरिशनेता जीतु पटवारी वरिशनेता जैराम रमेश, राष्ट्य परवक्तर रागनी नायक और महीला कॉंग्रेस की पूरवध्यक्षा शोभा ओजाने सुविक प्रैसवारता में कहा कि भारत जोड़ो यात्रा ने भारती राजनेती के परिद साइस करते हैं अलग-अलग जूट और भ्रम के माया जाल पहना के उनको यह समझ आने लगा है कि देश की जंता कितना चाहती है राहुल जी को हमारे इंदोर में लायू मोबाइल पे यह यात्रा पूरा हमारा इंदोर जिला देख रहा है लोगसभा देख रही है यह अपने चाहता हूं कि शुरुवात भारत जोड़ो यात्रा की कर्या कुमारी से हुई पहले चरन में पांच दक्षिन भारत राज्यों का हमने यात्रा की तमिल्नाडू, केरिला, करनाटका, आंधरा और तलंगाना उसके बाद में कहा गया कि ठीक है इन पांच राज्यों में आपक जो सकरात्मक रिस्पॉंस मिला है जनता से, देखा जाएगा इसके बाद में क्या होगा, इसके बाद में हम महराश्टरा आए, महराश्टरा में भी ग्यारा साड़े, बारा दिन हम थे हैं महराश्टरा में, दो दिन का विश्राम का दिन था, बारा दिन जो भारत जोड़ो और राहुल जी ने एक प्रेस कॉंफरेंस में भी कहा कि महराश्टर में जो हमें देखने को मिला है जो उट्सा हमें पब्लिक में देखने को मिला है वो डबल ए रेटिंग दिया तब अलोजना हुई ठीक है महराश्टर तो ये आपका गड़ रहा है उत्तर भारत में आके हिं पहले दिन से बुरहानपूर से ठांडवा तक उसके बाद खरगोन और आज सुबह कल शाम को महु में जो सम्मिधान को लेकर एक पब्लिक राली हुई जिसमें खरगे जी और रहुल जी भी मौजुद थे और उन्होंने संबोदित किया उस जनसवा को और आज सुबह जो मह जिम्पूर का सवाल नहीं है सारे देश भर में भारत जोडो यात्रा ने राजनीतिक नेरेटिव को बदल दिया है यह बात सही है है कॉंग्रेस संगठन में नहीं ऊर्जा आई हैं नहीं जान दिखाई दे रहे हैं एक नहीं उमंग है पर भारतीय राजनीती में भी कॉंग्रेस का जो नेरेटिव था वो बदल गया है और ये भारत जुड़ो यात्रा का नतिजा है